फेस्बुक अब लोकल न्यूज को प्रमोट करेगा और गूगल प्लेस्टो से लाख हटाए गए 2017 में अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और इस वीडियो को लाइक जरूर करें फेस्बुक के फाउंडम माक जुकबग ने कहा कि फेस्बुक के अगले अपडेट के बाद से फेस्बुक अपने लोकल न्यूज को प्रमोट करेगा और जो भी आपके लोकल एरिया का न्यूज होगा वह न्यूज फीड में पहले दिखाई देगी फेस्बुक के यह अपडेट सबसे पहले अमेरिका में आएगी फिर उसके बाद अन्य देशों में भी यह अपडेट होगा अब देखना यह है कि फेस्बुक यूज के लिए यह अपडेट कितना प्रभावी होगा और इससे फेस्बुक को कितना फायदा होगा क्यूंकि पहले सोशल मीडिया पर फेस्बुक की आलो चेना हो चुकी है कि फेस्बुक अपनी प्लेटफॉर्म पर गलत और फेक न्यूज को बड़ावाद दे रहा है और यह अभी देखना होगा कि फेस्बुक इन्वेस्ट इसे किस तरह देखते हैं चलिए गूगल प्लेस्टो के बारे में बात करते हैं गूगल ने अंड्रोइट प्लेस्टो से साल 2017 में लगभग 7 लाख हैप्स हटाए हैं और एक लाख डिवेलपर्स को भी हटा दिया है यह ऐसे डेवलपर थे जो पालिसी का उलंगन कर रहे थे और अश्लील और मेलवेव वाले अप्स अप्लोड करते थे गूगल के अनुसार 2016 सेकंड सतर पर सेंज ज्यादा अप्स 2017 में हटाए गए है हटाए गए अप्स में ऐसे अप्स भी थे जो असली अप्स की कॉपी कर नकली अप्स अप्लोड किये गए थे यूजर उसे असली अप्स समझ कर डाउंगलोड कर लेते थे इससे यूजर का डेटा चोरी होने का डैर रहता है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो यह वीडियो लाइक करे और मेरा चानल सब्सक्राइब करे